दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, थंबनेल पर देख पा रहे हैं, आज एक बार फिर आपके समक्ष बात करने वाले हैं new_shikshak_bharti 2023 पर। दोस्त, लगातार कमेंट के माध्यम से आप पूछ रहे हैं कि भैया आखिरकार नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा। नीचे आप देख भी पा रहे हैं, लिखा गया है सुपर टीईटी 2022 को लेकर योगी सरकार का बड़ा आदेश। बिल्कुल इस पर हम चर्चा करेंगे, क्या कुछ कैसे क्या अपडेट्स निकल कर आ रही है। अच्छा, नीचे यहाँ देख पा रहे हैं टोटल पदों के विवरण के बारे में आप पूछ रहे थे कि सर जो सुपर टीईटी का विज्ञापन जारी होगा उसमें जो है टोटल पद कितने हो सकते हैं। तो आप पदों का विवरण देख सकते हैं, जो संभावनाएँ नज़र आ रही हैं टोटल पदों की, वो इक्यावन हज़ार पदों पर नोटिफिकेशन आपका जारी हो सकता है। UPTET सबसे बड़ी चीज़ आपकी है UPTET 2023 की नोटिफिकेशन के लिए, ठीक है। कुछ लोग अगर देखा जाए, जो लोग नोटि UPTET नहीं क्वालिफाई हैं, उनके सामने ये समस्या बनी हुई है कि आखिरकार UPTET का जो विज्ञापन है वह कब तक जारी होगा। कुछ लोग कहते रहते हैं अक्सर, अगर देखा जाए कि क्या जो है सुपर टीईटी से पहले UPTET हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। और हो गया नए आयोग का गठन, बिल्कुल यह चीज़ें सत्य है कि सुपर टीईटी यानी अगर कहा जाए, चाहे आपका UPTET हो, चाहे आपका सुपर टेट हो या कोई भी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन हो, अब से नए आयोग के तहत ही शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वह जारी किया जाएगा। अब तक आप सभी को पता है UPTET का जो आयोजन था वह पीएनपी मीन्स परीक्षा नियामक प्राधिकारी के अंतर्गत कराया जा रहा था, लेकिन अब यह परिवर्तन कर दिया गया है। अब से इस UPTET का विज्ञापन हो चाहे सुपर टीईटी का विज्ञापन हो, एक शिक्षा आयोग का नया आयोग गठित किया गया है, उसके तहत जो है भर्तियाँ की जाएंगी। तो फिलहाल के लिए मैं सभी अपडेट्स को आपके समक्ष दिखाने का प्रयास करता हूँ। मैं निवेदन आप सभी से करना चाहूँगा कि चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम आपके समक्ष पहली अपडेट्स रखा हूं, आप देख पा रहे हैं UPTET के संदर्भ में, ठीक है। इसमें आपसे कहा जा रहा है 12 साल में तीसरी संस्था को मिलेगा टीईटी का जिम्मा, ठीक है। लगातार 12 वर्षों से UPTET का आयोजन कराया जा रहा है। इसके अंतर्गत शिक्षक भर्ती के लिए अनिवार्य शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी का आयोजन पहली बार 2011 में माध्यमिक शिक्षा परिषद यानी यूपी बोर्ड ने किया था। 12 साल के सफ़र के बाद टी अब बाद टीईटी अब उत्तर प्रदेश सेवा शिक्षा सेवा चयन आयोग कराएगा। 12 साल में टीईटी की जिम्मेदारी तीसरी संस्था को सौंपी जाएगी। सूबे में परिषदीय प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक भर्ती के लिए यूपी में 2011 ग्यारह में आरटीआई लागू करते हुए टीईटी अनिवार्य किया गया था। पहली बार 13 नवंबर 2011 को टीईटी का आयोजन किया गया था। इसमें 3 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने क्वालिफाई किया था। इस परीक्षा के बाद बेहतर रैंक के लिए सैकड़ों अभ्यर्थियों ने जो है लाखों रुपए लेने के आरोप लगे थे, ठीक है, रुपए लेने के आरोप लगे थे। टीईटी में धांधली के आरोप में तत्कालीन माध्यमिक शिक्षा शिक्षा निर्देशक संजय मोहन को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। इसके बाद टीईटी की जिम्मेदारी जो है पीएनपी परीक्षा नियामक प्राधिकारी यहाँ देख पा रहे हैं, ठीक है, परीक्षा नियामक प्राधिकारी को सौंपी गई। तब से अब तक यह टीईटी का आयोजन पीएनपी के द्वारा कराया जा रहा था, ठीक है। ये पहली अपडेट्स थी यूपी टीईटी के संदर्भ में। अगला आप देख पा रहे हैं नई शिक्षक भर्ती के संदर्भ में। इसमें आपसे कहा जा रहा है यूपी में एक ही आयोग से होगी अध्यापकों की भर्ती, ठीक है। इसमें कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शिक्षकों की समयबद्धता नियुक्ति के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। उन्होंने मंगलवार को उच्च स्तरीय बैठक में निर्देश दिया कि अब बेसिक, माध्यमिक, उच्च एवं तकनीकी शिक्षण संस्थानों में शिक्षक की नियुक्ति एक ही आयोग से होगी। शिक्षा शिक्षक चयन आयोग के एकीकृत स्वरूप देते हुए निकाय में निकाय के रूप में उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन जल्द किया जाएगा। प्राइमरी व जूनियर स्तर की शिक्षक भर्ती का आयोजन इसी नए आयोग के माध्यम से होगा। अब आपने देख ही लिया कि आखिरकार नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के संदर्भ में और यूपी टीईटी के संदर्भ में। अब सवाल आपके बीच में आता है कि आखिरकार सुपर टीईटी का विज्ञापन कब तक जारी होगा। आपने अभी देखा जो है इसमें साफ तौर पर कहा जा रहा है जब नए शिक्षा आयोग का जो गठन है वो कर दिया जाएगा, उसके बाद ही जो है शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। लेकिन सवाल और भी आते हैं आपके मन में कि आखिरकार यूपी टेट का जो नोटिफिकेशन है वो कब तक जारी किया जाएगा। देखिए जो संभावनाएं नजर आ रहे थे वह इकतीस जनवरी तक आपके बीच में कहा गया था कि नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, लेकिन यहाँ भी विडंबनाएं अब बीच में आ रही हैं। लेकिन इकतीस जनवरी का सफ़र अभी काफ़ी दिन है, तो अगर देखा जाए तो हमारे और आपके बीच में कुछ भी हो सकता है। तो फिलहाल के लिए जो उम्मीदें हैं वह इकतीस जनवरी तक आपका नोटिफिकेशन यूपी टेट के लिए जारी किया जा सकता है। अगर जो, जो है जनवरी में यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाता है तो जाहिर सी बात है कि सुपर टीईटी का जो विज्ञापन है वह जो है अगस्त से सितंबर के मध्य जो है वो भी जारी किया जा सकता है, ठीक है। तो आशा करते हैं आज की वीडियो से आप संतुष्ट होंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।